तो आज की वीडियो में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कि ABC ID बनाते समय आपको कौन कौन सी गलतियां नहीं करनी है, आइडेंटिटी टाइप में क्या डालना होता है और आइडेंटिटी वैल्यू में क्या डालना होता है। बहुत से स्टूडेंट यहां पर गलत इन्फॉर्मेशन डाल रहे हैं क्योंकि ABC ID में आप जो जानकारी एक बार डाल देंगे दोबारा से जल्दी अपडेट नहीं होगी, तो आपको आगे चल के बहुत सी प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। दोस्तों इसलिए मैं इस वीडियो को लेकर आया हूँ आप लोगों के लिए। अगर आप स्टूडेंट इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना दोस्तों, इस वीडियो में पूरा कंप्लीट प्रोसेस आपको बताने वाला हूं क्या आपको फिलअप करना है। तो दोस्तों चैनल पे आप पहली बार तो आपको सब्सक्राइब कर लेना है और आपको बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना है क्योंकि abc के रिलेटेड जानकारी आपको पहले इस चैनल पे मिलेगी। दोस्तों अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया है तो आपको दोस्तों यहाँ पर ज्वाइन बटन पर क्लिक करके आपको ज्वाइन भी कर लेना है। चलिए स्टार्ट करते हैं किस प्रकार से आपको ABC ID में कैसे आइडेंटिटी टाइप आइडेंटिटी वैल्यू को फिलअप करना होता है। ABC ID बनाने के लिए आपको प्ले स्टोर पे आ जाना होगा और आपको सर्च करना है डिजी लॉकर। डिजी लॉकर के ही द्वारा ABC ID create करी जा रही है, बाकी किसी अदर वेबसाइट से आप ABC ID नहीं बनाएंगे, नहीं तो आपको प्रॉब्लम होगी। आप इसको ऐप को डाउनलोड कर लेंगे अपने मोबाइल फ़ोन में, सेम प्रोसेस आप वेबसाइट से भी कर सकते हैं। तो इसको डाउनलोड के बाद हम ओपन करेंगे। करने के बाद कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको गेट स्टार्टर का, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर दो ऑप्शन आता है। अगर आपका डिजी लॉकर पर अकाउंट पहले से ऑलरेडी बना हुआ है तो आप साइन इन हो जाएंगे। अगर आपका अकाउंट नहीं बना है तो आप क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करके अपना एक नया अकाउंट बनाएंगे, तभी आपकी ABC ID create होगी। तो यहाँ पर दोस्तों आप जब ABC ID में डिजी लॉकर क्रिएट करते हैं अकाउंट तो आपको जो आधार कार्ड पर नाम होना चाहिए वो आपके मार्कशीट में भी होना चाहिए। अगर आप आधार कार्ड में नाम गलत है, डीओबी गलत है, तो पहले आपको अपडेट कराना है, उसके बाद ही आप डिजी लॉकर पे अकाउंट बनाना। तो यहाँ पर अपना जो आधार कार्ड पे नाम है वो पूरा नाम डालना है, डेट यहाँ पर मंथ ईयर ये सब सिलेक्ट करना है। दोस्तों इसके लिए मैंने वीडियो ऑलरेडी बना रखी है, आप ये वाली वीडियो देख लेना और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहाँ से भी आपको मिल जाएगा। तो चलिए यहाँ पर हम अकाउंट क्रिएट हो जाने के बाद आप यहाँ पर साइन इन करेंगे। साइन इन ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। आप साइन इन जब आप करेंगे तो आपको यहाँ पर जब पहली बार लॉगिन होंगे डिजी लॉकर में तो आपको बहुत से स्टूडेंट का वेरीफाई नहीं हो रहा है डिजी लॉकर, तो आपको पहले क्या करना होगा, यहाँ पर आधार का ऑप्शन आएगा। जब पहली बार यहाँ पर अपने लॉगिन होंगे तब इस पर आपको अपना आधार नंबर को डाल के लॉगिन हो जाना है। अगर यहाँ पर मोबाइल नंबर यूजर नेम डाल के लॉगिन होंगे तो आपका डिजी लॉकर अकाउंट वेरीफाई नहीं हो पाएगा। इसके बाद आपको लॉगिन हो जाने के बाद करने के बाद कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपका नाम यहाँ पर शो हो जाएगा और आपकी जो आधार कार्ड पे फोटो हो यहाँ पर शो हो जाएगी। दोस्तों ABC ID में फ़ोटो अलग से ऐड नहीं होती है, जो आपके आधार कार्ड पे होती है फ़ोटो वही शो होती है ABC ID में। तो यहाँ पर दोस्तों अलग से आप ऐड नहीं कर सकते हैं। तो ABC ID बनाने के लिए आपको सर्च आइकन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको सर्च फॉर डॉक्यूमेंट्स ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको सर्च बार में लिखना है ABC।
ABC लिखने के बाद यहाँ पर आ जाएगा Apaar ABC ID card Delhi। आपको इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको फॉर्म को फिलअप करना होगा। अब यहाँ पर दोस्तों वीडियो को बिना स्किप ही देखिएगा, यहीं पे आपको इंपॉर्टेंट जानकारी यहाँ पे फिलअप करनी है। तो यहाँ पर आपको नाम ऑटोमेटिक यहाँ पर शो रहेगा और आपकी डेट ऑफ बर्थ, जेंडर ही आपको फिलअप नहीं करना होता है, आपको जो अकाउंट में होता है वही आपको यहाँ पर शो होगा। तो यहाँ पर आपको पहले क्या करना होगा, सिलेक्ट आइडेंटिटी टाइप, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको कई ऑप्शन मिल जाते हैं प्रोविजनल अपार का, तो प्रोविजनल अपार उन्हें सिलेक्ट करना है जिनका प्रोविजनल सर्टिफिकेट बना हुआ है वो सिलेक्ट करेंगे। अगर आपका सर्टिफिकेट नहीं बना है तो यहाँ पर आपको दूसरा ऑप्शन मिल जाता है रोल नंबर का। रोल नंबर यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है और रोल नंबर जो लोग सिलेक्ट करेंगे वो अपना बोर्ड का रोल नंबर डालना है, बाकी यहाँ पर स्कूल का रोल नंबर आपको नहीं डालना है। तो यहाँ पर आपके पास रोल नंबर अवेलेबल है तो रोल नंबर सेलेक्ट करेंगे। रजिस्ट्रेशन नंबर, जब आप फॉर्म यहाँ पर एडमिशन लेते हैं या कोई फॉर्म फिलअप करते हैं तो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर भी मिल जाता है स्कूल में दाखिला लेने के लिए, तो आपको उस नंबर को भी आप इसको सिलेक्ट कर सकते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर को। अगर दोस्तों आपको इनरोलमेंट नंबर, ये आपको अगर फॉर्म फिलअप करते हैं एडमिशन लेने के लिए इनरोलमेंट नंबर मिलता है, इसको अगर आपको मिला हुआ है तो आप इसको भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपका नया कुछ भी नहीं मिला है तो आप नया एडमिशन पे क्लिक करके यहाँ पर आपको आइडेंटिटी वैल्यू में अपना आधार नंबर डाल देना होता है। अगर आप दोस्तों आपके पास रोल नंबर है तो आपको रोल नंबर ही सिलेक्ट करना है। रोल नंबर सिलेक्ट करने से बहुत बेनिफिट आपका होगा, जो भी डाटा होगा आपके कॉलेज का वो ABC ID में ऑटोमेटिक सेव हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको रोल नंबर को ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर एग्जाम्पल के दे सकते हैं, इस अंक का आपका रोल नंबर डालना होता है, छः से सात अंक का जो भी आपका रोल नंबर बोर्ड का है वो आपको यहाँ पर आइडेंटिटी वैल्यू में फिलअप करना होता है। आइडेंटिटी वैल्यू टाइप में जो आपको सिलेक्ट करेंगे, जो आइडेंटिटी टाइप में सिलेक्ट करेंगे, मान लीजिए प्रोविजनल यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं अपार, तो आपको प्रोविजनल अपार सर्टिफिकेट नंबर का यहाँ डालना होता है। अगर दोस्तों आप यहाँ पर आप रोल नंबर सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपको आइडेंटिटी वैल्यू में आपको रोल नंबर डालना होगा। यहाँ पर दोस्तों अगर मान लीजिए आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर सिलेक्ट करेंगे तो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर डालना है आइडेंटिटी वैल्यू में, यानी जो भी आप सिलेक्ट करते हैं आइडेंटिटी टाइप में वो आपको डालना होता है आइडेंटिटी वैल्यू में, बाकी कुछ अलग से नहीं। अगर आपके पास कुछ भी डाटा नहीं है तो आप न्यू एडमिशन पे क्लिक करके मान लीजिए नया एडमिशन लिए उन्हें सेलेक्ट करना है, बाकी जिन लोगों के पास रोल नंबर अवेलेबल है वो रोल नंबर को ही सिलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर हम रोल नंबर हमारा मिल गया है तो रोल नंबर को हम सिलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर जो भी आपका रोल नंबर है, मान लीजिए आप ट्वेल्थ में है, आपको अपने बोर्ड का रोल नंबर फिलअप कर देना है। बहुत से स्टूडेंट का कन्फ्यूजन होता है कि यहाँ पर कौन सा रोल नंबर डालेंगे हम। अगर मान लीजिए आप इलेवेंथ में है, इलेवेंथ में है तो आपको रोल नंबर मिला है बोर्ड वाला तो आप यहाँ पर फिलअप करेंगे। अगर नहीं मिला तो आप उसके पीछे यानी टेंथ वाला रो यहाँ पर बोर्ड का रोल नंबर डाल देना। इसी तरह सभी स्टूडेंट करेंगे। उसके पीछे वाला अगर आपको बोर्ड नहीं मिला है रोल नंबर तो आप उसके पीछे वाले को अपने क्लास को रोल नंबर यहाँ पर डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है एडमिशन ईयर। जो स्टूडेंट नया एडमिशन कराएंगे वो 2024 सेलेक्ट करेंगे और जो स्टूडेंट सेम कॉलेज से पढ़ते 2024 तक आ गए हैं, चाहे किसी पोजीशन पे हो, आपको अपना ओल्ड वाला एडमिशन ईयर ही सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर हम अपना ओल्ड एडमिशन सेलेक्ट कर देंगे, सेम कॉलेज हमारा है। अब यहाँ पर आपको कॉलेज का नाम और इंस्टीट्यूट का यानी आपके यूनिवर्सिटी का नाम आपको सिलेक्ट करना होता है। यहाँ पर आप सर्च भी कर सकते हैं अपना नाम डाल के, कॉलेज यूनिवर्सिटी का नाम डाल के। अगर दोस्तों स्टेट वाइज भी सर्च कर सकते हैं, अपने स्टेट का नाम लिखेंगे तो यहाँ पर सारी यूनिवर्सिटी आ जाएगी। अब आपको यहाँ पर अपनी यूनिवर्सिटी को सिलेक्ट कर देना है। करने के बाद आपको गेट डॉक्यूमेंट्स ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते इस प्रकार से आपको थोड़ा सा वेट करना है। ये आपकी A B C I D fetch हो रही है, आपको बैक ना करना, रिफ्रेश करना है, आपको वेट करना होगा। यहाँ पर आपकी A B C I D fetch होने के बाद आपकी नीचे आ जाएगी। यहाँ पर हमारी A B C I D fetch हुई, हमें वेट करना है, तो आपको इसी तरह आपको वेट करना होगा। A B C I D fetch हो गई है। फेच हो जाने के बाद यहाँ पर आपको मिल जाएगा Apaar A B C I D card. आप डाउनलोड करने के थ्री डॉट पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको बी पी डी एफ का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है और आपका A B C I D यहाँ पर जनरेट हो जाएगा। ये इसका प्रिंट आउट लेने के लिए आपको डाउनलोड ऑप्शन का मिल जाएगा आइकन, इस पर क्लिक कर देना। ये आपके फाइल में डाउनलोड हो जाएगा, आपके फ़ोन में डाउनलोड हो जाएगा। अब इसे प्रिंट करा के आप कहीं भी यूज कर सकते हो। आपका मैंडेटरी होता है नाम, डेट ऑफ बर्थ और आपका A B C I D number. अब A B C I D एक बार आपका बन जाता है, अब इसको आप लाइफ टाइम ये चलेगा। इसका यहाँ पर कुछ भी आप करो, अपडेट करोगे, डिलीट करोगे, फिर भी आपका A B C I D number change नहीं होगा। बहुत से स्टूडेंट का कन्फ्यूजन होता है कि A B C I D number update करने पे चेंज हो जाएगा। नहीं दोस्तों, एक बार बन जाने के बाद आपका यहाँ पर लाइफ टाइम ये चलेगा। अब दोस्तों इसे, इस A B C I D को कहीं भी एडमिशन लेते हैं या कहीं भी मांगा जाता है, आप इसे दे सकते हैं और A B C I D number fill up कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों मेरी वीडियो अगर आपको पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को आपको प्रेस कर लेना है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो से नेक्स्ट टॉपिक पे। बाय।